बुधवार को राष्ट्रवादी कांग्रेस के मुखिया शरद पवार के Nagpur दौरे से कार्यकर्ताओं में उत्साह का संचार हो गया। वर्धमान नगर के सात वचन लॉन में आयोजित कार्यकर्ता सम्मेलन में सभी बड़े नेता एक मंच पर नजर आए। इस दौरान शरद पवार ने कहा कि केंद्र सरकार अपनी शक्ति का दुरुपयोग कर ईडी के माध्यम से राज्य सरकार को अस्थिर करने का प्रयास कर रही है, लेकिन उनका ये प्रयास सफल नहीं होगा। अनिल देशमुख को बेवजह फंसाया गया है, उनकी कोई गलती ही नहीं है। देशमुख जल्द ही कार्यकर्ताओं सहित पार्टी की गतिविधियों में नजर आएंगे।
सम्मेलन में Nagpur शहर सहित जिले के तमाम कार्यकर्ता और पदाधिकारी मौजूद थे। इनमें सांसद प्रफुल्ल पटेल, पूर्व मंत्री रमेश बंग, राजेंद्र जैन, सुबोध मोहिते, शब्बीर अहमद विद्रोही, दीनानाथ पडोले, प्रकाश गजभिये, शेखर सावरबांधे, प्रवीण कुंटे, आभा पांडे, दुनेश्वर पेठे मौजूद थे। शरद पवार ने कहा कि अनिल देशमुख पिछले कई वर्षों से पार्टी में काम कर रहे हैं। एनसीपी को मजबूत करने का काम उन्होंने किया। हालांकि राज्य में महाविकास आघाड़ी सरकार ईडी के खिलाफ बेबाकी से जवाब दे रही है। देशमुख की कोई गलती नहीं है, उन्हें झूठे आरोपों में फंसाया गया है। उनके कार्यक्रम में नहीं होने से काटोल के कार्यकर्ताओं में रोष है, लेकिन रा का अध्यक्ष शरद पवार ने भरोसा जताया कि देशमुख जल्द ही हम में नजर आएंगे। प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि आगामी महानगर पालिका चुनाव को देखते हुए सभी कार्यकर्ताओं को अपने मतभेदों को भुलाकर काम शुरू करने की जरूरत है। महानगर पालिका में सत्ता हासिल करने के लिए पूरी ताकत के साथ काम करना होगा। मैं पिछले 40 साल से पवार के साथ काम कर रहा हूँ। वे 10 साल तक केंद्र में मंत्री रहे। Nagpur समेत विदर्भ में सभी को एनसीपी को नंबर वन पार्टी बनाने के लिए ताकत दिखानी चाहिए। अनिल देशमुख जल्द ही पार्टी की ताकत बढ़ाने के लिए हमारे साथ होंगे। आज देश को पवार के प्रगतिशील सोच के विचारों की जरूरत है। कट्टरपंथी ताकतें सांप्रदायिक दंगे फैलाकर महाराष्ट्र को निशाना बना रही है, लेकिन प्रगतिशील विचारधारा के कई पवार सामने आएंगे। स्मार्ट सिटी ने कई लोगों को सड़कों पर ला दिया है।